हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है? I think आप लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही एक्साइटिंग न्यूज़ लेके आया हूँ। तो जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख ही रहे हो, यहाँ पे लिखा हुआ है ISRO Scientist 2024। ठीक है, तो ये क्या है? देखो, जितना अभी तक मेरा एक्सपीरियंस रहा है, मैंने इस टाइप की अभी तक कोई वैकेंसी नहीं देखी कि आप बस एमएससी हो, आपने केवल एमएससी क्वालिफाई किया है और आप साइंटिस्ट बनने जा रहे हो। ये बहुत बड़ी चीज़ हो जाती है, है ना। मतलब ना GATE की कोई रिक्वायरमेंट है, ना जेआरएफ की कोई रिक्वायरमेंट है, ओनली एमएससी। अगर आप केवल एमएससी हो, आप इसरो में साइंटिस्ट बन सकते हो। ठीक है, और जब से चंद्रयान, मंगलयान और ये आदित्य ये सब लॉन्च करे हैं इसरो ने, इसरो का अलग ही लेवल पे क्रेज चल रहा है। पहले लोग नासा में जाके जॉब करना चाहते थे, लेकिन अब लोग इसरो में आके जॉब करना चाहते हैं और ये एक प्राउड वाली बात भी है। तो इसरो ने यहाँ पर आपको एक मौका दिया है कि आप आइए और हमारे यहाँ एज ए साइंटिस्ट ज्वाइन कीजिए। तो देखते हैं कि क्या-क्या है इसमें, इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है ये और लास्ट डेट क्या है, इन सब चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं candidates want to be appoint as scientist under the space application centre ISRO need to know that window to apply online. मतलब ये जो वैकेंसी है ये आपके 26 दिसंबर को ही आ गई थी और ये 15 जनवरी तक चलेगी, मतलब 15 जनवरी इसकी लास्ट डेट है। तो इसको आप ध्यान में रख लीजिए, आज 2 तारीख हो गई है, 15 जनवरी इसकी लास्ट डेट है। ठीक है, और ज़्यादा इंफॉर्मेशन के लिए एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ पे अवेलेबल है ये उसका लिंक है। ठीक है, आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, ये है हमारे पास इसका लिंक। तो ऑर्गेनाइजेशन क्या है? Space application centre ISRO. Post का नेम क्या है? ग्रुप ए, मतलब ग्रुप ए की जॉब है। जैसे बार्क में होती है ना, बार्क में ओ सी ई एस की जॉब्स निकलती हैं, ठीक वही है ये। ठीक है, ग्रुप ए की वैकेंसी है, group A scientist engineer SC under the SAC Ahmedabad and NRC Hyderabad. ठीक है, यहां पे है। वैकेंसी कितनी है इसमें? 19 वैकेंसी है। ये कोई और जॉब्स की तरह नहीं है, रेलवे, एसएससी, बैंकिंग की तरह की हजारों में जॉब्स निकलेंगी, है ना। लिमिटेड सीटें होती हैं क्योंकि इनको लिमिटेड कैंडिडेट चाहिए, अच्छे ब्रेन वाले बंदे चाहिए। ठीक है, तो ये है एप्लीकेशन फॉर्म 26 तारीख से 15 जनवरी के बीच में है। ठीक है, आप जाके इसको फिल कर सकते हो। ऑफिशियल वेबसाइट इसकी ये रही। अब बात आती है कि सा, क्या सर हम इसके लिए फिल कर सकते हैं इस फॉर्म को या नहीं कर सकते हैं, इसकी हम बात करें अगर यहाँ पे तो आप देख सकते हो पोस्ट नेम, यहाँ पे तीन तरीके की पोस्ट है, पोस्ट वन, पोस्ट टू, पोस्ट थ्री। तो पोस्ट वन क्या है हमारे पास, साइंटिस्ट, इंजीनियर, एससी, एग्रीकल्चर। तो अगर आप एग्रीकल्चर से एमएससी करे हुए हो तो आप इसको भर सकते हो। अगर हम यहाँ पे इसकी क्वालिफिकेशंस की बात करें तो BSc in agriculture with 60% marks, तो ये होना चाहिए। तो ये तो हमारे काम की नहीं है क्योंकि हम तो एग्रीकल्चर वाले हैं नहीं, हम तो हैं MSc Physics वाले। तो अब देखो यहां पर ये रही scientist, engineer, SC, atmospheric sciences and oceanography. तो यहां पर आप देख सकते हैं बीएससी विद 60% मार्क और CGP 6.5 in physics mathematics, MSc in physics atmospheric sciences ETC with 65% marks और सीजीपी। मतलब यहां पे आप खुद देख सकते हैं, लेकिन यहां पे एक कंडीशन है कि बीएससी में 60% और एमएससी में 65% आपका होना चाहिए, ना कोई गेट ना कोई नेट, ओनली ये है, ठीक है। और एज जो आप देख सकते हो कि 18 से 28 ये इसकी एज है, ठीक है। तो बहुत ही बढ़िया मौका है, आप इसको देख सकते हो। उसके बाद जो पोस्ट थ्री है वो कंप्यूटर साइंस वालों के लिए है, जो कंप्यूटर साइंस के लोग होते हैं तो ये है। तो मेरे को ऐसा लगता है कि हिस्ट्री में फर्स्ट टाइम ये हुआ है कि इसरो ने डायरेक्ट एप्लीकेशंस मंगाई है MSc Physics वाले स्टूडेंट से। अगर आप एमएससी मैथमेटिक्स के हो, अगर आप MSc Physics के हो, तो ये आपके लिए है, आपके लिए है ये चीज, ठीक है। तो इसरो साइंटिस्ट की ये आपके लिए जॉब्स है, तो जाके भरिए, है ना। इसका मैं कंप्लीट वीडियो लेके आऊंगा कि कैसे फॉर्म फिल करना है, क्या-क्या इसमें डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं, है, क्या इसका सिलेबस है, इन सब चीज़ों के लिए मैं डिटेल में एक वीडियो लेके आने वाला हूं। तो पहले तो इसको आप सब जगह पे शेयर कर दीजिए, बहुत ही अच्छा मौका है, डायरेक्ट इसरो में आप अपॉइंट हो सकते हो, ठीक है, और अपने साइंटिस्ट बनने के सपने को साकार कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं इसी तरीके से इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।